Welcome to Mom's Diaries आज हम बात करेंगे कि अगर कुछ कारण की वज़े से बच्चे का टीका छुट जाए या उसका समय निकल जाए तो आपको क्या करना चाहिए बच्चे के जन्द के बाद चाहे वो प्राइवेट हॉस्पिटल में हो या गवर्मेंट हॉस्पिटल में हो हर उस्पिटल की तरफ से वैक्सिनेशन रेकॉर्ड बुक दिया जाता है कि बच्चे को कौन से मैने में कौन सा टीका लगवाना जरूरी है टीका करन चार्ट के हिसाब से ही उसी मैने में बच्चे को टीका लगाना जरूरी है लेकिन कुछ कारण की वज़े से बच्चे का टीका करन अगर समय पे ना हो तो उस टीके को आप बाद में भी अपने बच्चे को लगवा सकते हैं लेकिन बच्चे को हर टीका लगाना जरूरी है कोविड की वज़े से बच्चों का टीका करन समय पे नहीं हो पाया है कुछ बच्चों को तो एक साल से कोई भी टीका ही नहीं लगा है ऐसे केस में भी आप वो वैक्सिन आप ले सकते हैं बस ये ध्यान रखे कि हर टीके के बीच 28 दिन का गैप होना जरूरी है सारे टीके बच्चों को एक ही दिन में ना लगवाए इसके लिए आप बच्चों के डॉक्टर की राय जरूर ले और उस हिसाब से वैक्सिनेशन करवाए वैक्सिनेशन चार्ट का वीडियो मैंने अलग से बनाया है उसके साथी बच्चों को वैक्सिनेशन के दर से राहत देने के लिए आपको क्या करना चाहिए इसका भी मैंने अलग से वीडियो बनाया है वह आप प्लीज देख लीजिए लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी है उम्मिद करती हूँ ये जानकारी आपको अच्छे लगी हो वीडियो को लाइक करें शेयर करें और मॉम्स डायरिस को सब्सक्राइब करें थैंक यू